हेलो एवरीवन, मैं हूँ Lokendra Singh और आज हम देखेंगे Rhonda byrne की बुक The Secret की बुक समरी। चलिए स्टार्ट करते हैं। Rhonda byrne एक ऑस्ट्रेलियन राइटर और प्रोड्यूसर हैं। ऑथर के अनुसार इस Secret से हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं, एक अच्छी हेल्थ, अच्छी वेल्थ, अच्छा घर एसेट्रा। इस पूरी दुनिया में हम सभी कुछ लॉस के साथ जीते हैं, जैसे कि लॉ ऑफ ग्रेविटेशनल। वैसे ही इस बुक में भी ऑथर ने जिस लॉ के बारे में बताया है वह है law of attraction. ऑथर के अनुसार हम सभी की लाइफ में जो भी आता है उसे हम ही अट्रैक्ट करते हैं, चाहे वो कोई घटना हो या कोई व्यक्ति हो या कोई बुक हो। हर चीज़ को हम ही अट्रैक्ट करते हैं अपने थॉट्स के थ्रू। ऑथर का मानना है हम जो भी बोलते हैं या सोचते हैं वो सब इस यूनिवर्स में रिकॉर्ड होता है और ये यूनिवर्स उसी के अनुसार हमें वो सब कुछ पेश कर देता है। देखिए, बहुत से ऐसे लोग हैं जो इसे नहीं मानते, लेकिन लॉ ऑफ ग्रेविटेशनल भी एक लॉ है। अगर हम ऊपर से कोई चीज़ छोड़ते हैं तो वे नीचे ही आती है, चाहे हम लॉ ऑफ ग्रेविटेशनल को माने या ना माने। उसी तरह से law of attraction भी है, जो हर समय काम करता है और हर व्यक्ति पर काम करता है। ऑथर ने हमें इस यूनिवर्स का मोस्ट पावरफुल मैग्नेट कहा है। हम जो चाहें अट्रैक्ट कर सकते हैं। हम जो भी सोचते हैं उसकी एक फ्रीक्वेंसी होती है, मतलब हमारे थॉट्स की भी एक फ्रीक्वेंसी होती है। ऑथर ने एक एग्जाम्पल देते हुए कहा है कि जैसे हर टीवी चैनल की अपनी एक फ्रीक्वेंसी होती है। मानो अगर हम न्यूज़ देख रहे हों और हमें मूवी देखनी हो तो हम मूवी चैनल पर जाते हैं और टीवी तुरंत ही न्यू फ्रीक्वेंसी पकड़ लेती है, न्यूज़ फ्रीक्वेंसी को छोड़कर मूवी फ्रीक्वेंसी को एक नई फ्रीक्वेंसी में आ जाती है। उसी तरह से हमें भी पॉजिटिव थॉट्स और पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी में ही रहना चाहिए ताकि यूनिवर्स भी हमें पॉजिटिव रिजल्ट दे। ऑथर के अनुसार हमारी फ्रीक्वेंसी किसी भी टेलीविज़न फ्रीक्वेंसी से मोस्ट पावरफुल होती है। ऑथर ने किसी भी चीज़ को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करने के लिए तीन सिंपल स्टेप्स बताई हैं। पहली है आस्क, मतलब हमें यूनिवर्स से जो भी चाहिए पहले हमें क्लियर होना पड़ेगा कि हमें क्या चाहिए है, क्योंकि हम क्लियर ही नहीं हो पाते हैं कि हमें क्या चाहिए, इसीलिए हम उन चीज़ों को और इवेंट्स को अट्रैक्ट नहीं कर पाते अपनी लाइफ में।
ऑथर ने एक एग्जाम्पल देते हुए कहा है, सपोज़ करिए आपने एक टैक्सी बुक करी और ड्राइवर को दस डायरेक्शन बता दिए तो ड्राइवर कंफ्यूज हो जाएगा कि उसे आपको लेकर कहाँ जाना है। उसी तरीके से यूनिवर्स भी है। हमें क्लियर होना पड़ेगा कि हमें क्या चाहिए है। दूसरी स्टेप है बिलीव। हमें बिलीव करना पड़ेगा जो हमने विश की है वो ऑलरेडी हमें मिल चुकी है। मतलब जो भी हमें चाहिए था वो हमें ऑलरेडी मिल चुका है। तीसरी और लास्ट स्टेप है रिसीव। हमें यूनिवर्स के लिए थैंकफुल होना पड़ेगा और यूनिवर्स हमें ऐसे लोग और ऐसे इवेंट को हमारे लिए पेश करेगा जिसकी हमने कल्पना की थी या जो भी हम अपने जीवन में चाहते हैं। ऑथर का मानना है कि हमारे पास जो कुछ भी है, अगर हम उसकी लिस्ट बनाकर धन्यवाद दें तो हमारी नेगेटिव एनर्जी पॉजिटिव एनर्जी में शिफ्ट हो जाएगी। और ऑथर यहाँ कहते हैं, world biggest feeling in the world is gratitude. मतलब दुनिया की सबसे बड़ी फीलिंग थैंकफुलनेस है। देखिए, बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हम किस बात के लिए थैंकफुल रहें। तो आप ये वीडियो देख रहे हैं और आवाज़ सुन रहे हैं तो अपनी आँखों और कानों के लिए भी धन्यवाद रहें। ये हमारी फीलिंग को चेंज करेगी। जो भी आप चाहते हो या इमेजिन करा है, उसकी यही पहली सीढ़ी है कि आपको पहले अंदर से खुश होना पड़ेगा। नेक्स्ट बात जो ऑथर ने बोली है, हम सभी एनर्जी हैं, चाहे वो इंसान हो, समुद्र हो या कोई तारा हो। इस दुनिया में सभी चीज़ एनर्जी है और एनर्जी कभी ख़त्म नहीं होती और ना ही ये बनाई जा सकती है। बस एनर्जी अपना फॉर्म चेंज करती है। और ऑथर यहाँ कहते हैं कि आप भी अपनी एनर्जी का सही इस्तेमाल करें। Thank you for watching. Please like, share और ऐसी मोरल बुक्स की समरी देखने के लिए सब्सक्राइब करें।